तो दोस्तों after huge huge public demand मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तकरीबन 80% लोगों ने मुझे बोला कि GATE score के कॉन्सेप्ट पे वीडियो बनाया जाए, तो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। कितने लोगों ने वोट किया पता है? 5 लोगों ने। उसमें से 4 लोग ये बोले कि हाँ भाई GATE score के कॉन्सेप्ट पे वीडियो बनाओ, <laughs> तो मैं वीडियो बना रहा हूँ। Anyway, sad life, jokes aside, इस वीडियो में हम देखेंगे कि GATE score या GATE Rank इसमें से क्या इंपॉर्टेंट है। आप अपना GATE score कैसे गेज कर सकते हो, अभी ही गेज कर सकते हो आप अपने मार्क्स कैलकुलेट करके। और मैं मेरे कुछ एक्सपीरियंसेस शेयर करूंगा 2014 के गेट से, जिसमें से आपको ये पता चलेगा कि GATE score क्यों इंपॉर्टेंट है और GATE marks क्यों नहीं, और रैंक भी इतना इंपॉर्टेंट क्यों नहीं है। हम ये भी देखेंगे कि GATE score क्यों यूज़ किया जाता है और GATE score का फॉर्मूला देखेंगे। तो ये वीडियो आखिरी तक देखते रहिए। ऑल राइट, तो आप सबको पता है कि गेट एग्जाम जो होती है, लेट्स से मैकेनिकल इंजीनियरिंग की या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, ये एक दिन में नहीं होती। अलग-अलग दिन अलग-अलग एग्जाम होती है और क्वेश्चंस भी रिपीट नहीं होते, डिफिकल्टी भी अलग होती है। तो अगर किसी को आसान पेपर मिल गया और उसके मार्क्स ज़्यादा आते हैं, और कोई बंदे को अगर हार्ड पेपर मिल गया, डिफिकल्ट पेपर मिल गया और उसके मार्क्स कम आ रहे हैं, तो ये तो अन्याय है। ये अन्याय ना होने देने के लिए मार्क्स नॉर्मलाइज किए जाते हैं। मार्क्स नॉर्मलाइजेशन के बाद भी ये भी आपको पता है कि फॉर एग्जांपल किसी आईआईटी में, let's say control system engineering में आपको मैकेनिकल के बंदे को भी ADMISSION देना है और इलेक्ट्रिकल के बंदे को भी ADMISSION देना है, तो दोनों में आप कंपेयर कैसे करोगे? क्योंकि दोनों के GATE paper तो अलग थे। इन दोनों में कंपैरिजन करने के लिए इनके जो GATE marks है उनको रिलेटिवली देखा जाता है, मतलब उनके टॉपर्स कहाँ पे हैं, उनके क्वालिफिकेशन कहाँ पे है, और इन सबको एक ही स्टेज पे लाने के लिए GATE score को इंट्रोड्यूस किया हुआ है। आप सबको पता है GATE marks जो होते हैं वो आउट ऑफ 100 होते हैं, जैसे कि 50 या 60, और GATE score जो होता है वो 1000 में से दिया जाता है। 1000 में से 800-900 के अराउंड का स्कोर बहुत अच्छा माना जाता है, 600, 650 के अराउंड का स्कोर डिसेंट माना जाता है, 500, 400 का इट्स ओके, लेकिन इसके नीचे का स्कोर अच्छा नहीं है। ये सबसे पहले देख लीजिए। मैं मेरा एक एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। 2014 में मैंने अपनी पहली गेट एग्जाम लिखी। मेरे गेट एग्जाम में मेरा स्कोर आया कुछ अराउंड आई थिंक 30 मार्क्स, और 30 मार्क्स पे मेरा रैंक जो था वो था 452। बहुत अच्छा रैंक था। मैंने ये सुना था कि ये रैंक बहुत अच्छा होता है, लेकिन मेरी ब्रांच थी इंस्ट्रूमेंटेशन, और इंस्ट्रूमेंटेशन में कम लोग GATE paper लिखते हैं, तो इसलिए आपका अच्छा रैंक बहुत अच्छा होना चाहिए। और ये गेज करने के लिए GATE score वहाँ पे था, लेकिन मैं GATE score की तरफ देख ही नहीं रहा था, मैं तो रैंक की तरफ देख रहा था और मुझे लग रहा था मेरा बहुत अच्छा रैंक आया हुआ है और मुझे बहुत अच्छी ADMISSION मिल जाएगी। हुआ ये कि उस साल भर मैं बहुत दिन तक होपफुल रहा कि यहाँ ADMISSION हो जाएगी, वहाँ ADMISSION हो जाएगी, और मैं अप्लाई करता रहा, खुश रहा।
लेकिन फाइनली मेरी ADMISSION कहीं पे नहीं हुई और तब जाके मुझे शौक लगा। तब जाके मुझे पता चला कि मुझे GATE SCORE देखना चाहिए था। तो अगर मैं मेरा GATE SCORE चेक करता तो मुझे ये पता चलता कि मैं एक्चुअली कौन से पोजीशन पे हूँ और मैं better decision ले पाता। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अभी के अभी अपने मार्क्स जितने भी आ रहे हैं कैलकुलेट करके अपना GATE SCORE कैलकुलेट कर लीजिए, गेस कर लीजिए, एस्टिमेट गेस कर लीजिए और उसके बाद आपको डिसीजन लेना बहुत आसान हो जाएगा कि हाँ आपकी ADMISSION हो सकती है, आपको पीएसयू मिल सकता है या नहीं मिल सकता है, जो भी है। तो स्टार्ट करते हैं GATE के फॉर्मूले से। तो ये रहा GATE का फॉर्मूला। तो फॉर्मूला सबसे पहले पढ़ते हैं, 350 प्लस 550 टाइम्स सम फ्रैक्शन, और ये फ्रैक्शन है m minus q divided by t minus q। अभी हर चीज़ का मतलब देख लेते हैं। ये जो q है, q का मतलब है क्वालिफाइंग मार्क्स। आप सबको पता है कि जनरली 25 एक क्वालिफिकेशन थ्रेशोल्ड होता है GATE में, लेकिन पिछले कुछ सालों में ये देखा गया है कि हर पेपर का क्वालिफाइंग स्कोर थोड़ा बढ़ चुका है, 33, 35 ऐसे स्कोर जाते हैं आजकल। तो ये आपका क्वालिफाइंग स्कोर हुआ। उसके बाद है m। M मतलब मार्क्स ऑब्टेन्ड बाय यू, तो ये है आपके GATE marks out of 100, right. M minus Q ये है न्यूमरेटर, तो आपको न्यूमरेटर भी पता चल गया। फॉर एग्जाम्पल क्वालिफाइंग मार्क्स है आपके पेपर में 25, आपने स्कोर किया 50, तो आपका m माइनस क्यू हुआ 25 ऑब्वियसली। अभी डिनोमिनेटर जान लेते हैं। डिनोमिनेटर में है t माइनस क्यू इस फ्रैक्शन में। T का मतलब है अभी आपके GATE paper में जो टॉप 0.1% लोगों के स्कोर है उनका मीन। अभी ये आपको गेस करना मुश्किल है, लेकिन ये एक, एक चीज़ आप ये कर सकते हो, आप जो आपके पेपर में सबसे होशियार लोगों को जानते हो अपने, अपने अराउंड, उनको पूछो भाई कितना स्कोर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, मुझे GATE SCORE कैलकुलेट करना है तो बता दो। आप गेज कर सकते हो या फिर आप 80, 90 जितना हायर ले सकते हो सेफ साइड ले लो। ये टी जो स्कोर है मीन स्कोर होता है टॉप परसेंट बच्चों का, तो ऐसे आप समझ लेते हो टी मतलब टॉपर्स के मार्क्स, तो टॉपर्स के मार्क्स माइनस क्वालिफिकेशन मार्क्स। तो ऐसे समझ लेते हैं कि टॉपर्स के जो मार्क्स है वो है 90, तो क्वालिफिकेशन है 25 पे, तो डिनोमिनेटर हुआ 65। तो ये जो फ्रैक्शन है, इस फ्रैक्शन की वैल्यू आपके लिए जब आपने 50 मार्क्स स्कोर किए हैं और आपके टॉपर्स के मार्क्स 90 है, तो इस फ्रैक्शन की वैल्यू हुई 0.385। अभी इस फ्रैक्शन को आपको 550 से मल्टीप्लाई करना है और उसमें 350 ऐड करने हैं, तो आपका GATE SCORE आपको पता चलेगा। तो कैलकुलेट कर लेते हैं, 0.385 टाइम्स 550, दो सौ ग्यारह, दो सौ ग्यारह पॉइंट पाँच। इसमें ऐड करेंगे हम 350, तो आपका GATE score आया 561। अभी ये जो स्कोर है 50 मार्क्स GATE में लगता है बहुत है, लेकिन ये जो GATE score है ये ठीक ठाक है। आपको एक दो इंटरव्यूज़ के कॉल आ जाएंगे, आप शायद IITs वगैरह में इंटरव्यू के लिए जा सकते हो। लेकिन ये जो GATE score है थोड़ा और होना चाहिए था, तो इसलिए मैं एक थ्रेशोल्ड आपको बता रहा हूँ, 600 650 के ऊपर ही स्कोर होना चाहिए अगर अच्छी ADMISSION हो जानी चाहिए। मैं काफ़ी लकी था मेरे टाइम, मैं 652 GATE score पे 2015 में आईआईटी दिल्ली में ADMISSION ले पाया, बहुत ही लकी था। तो इस हिसाब से आप अपने GATE score चेक कर सकते हो। ध्यान दीजिए, ये जो टॉपर के मार्क्स है टी, ये हमने 90 पकड़े थे लास्ट एग्जाम्पल में, वो जो कि काफ़ी ज़्यादा है। इतने ज़्यादा कभी-कभी नहीं होते, मीन थोड़ा कम होता है। तो होपफुल रहिए, थोड़ा अपना रेंज कैलकुलेट कर लीजिए, उसके बाद आप डिसीजन अच्छी तरह से ले पाओगे। ये इंपॉर्टेंट है कि अगर आपके क्वालिफिकेशन जितने ही मार्क्स है, मतलब M is equal to Q है, तो आपका GATE score रहेगा 350, राइट। और अगर आप टॉपर रहोगे तो आपका GATE score अराउंड 900, 900 के आसपास रहेगा। तो 900 के अबाउ का अगर आपका स्कोर है तो आप भाई A I R under, under 10, under 50 हो। अगर आप क्वालिफिकेशन से कम हो तो भाई आप थोड़े मुश्किल आहट में हो, आपका GATE score 350 से कम होगा। तो ये समझ लीजिए, अगर आपका GATE score 350 है तो बहुत ही ख़राब है, मतलब फ्रैंकली स्पीकिंग। 600 वगैरह है, 650 के ऊपर है, डिसेंट है। 700 बहुत बढ़िया, 800 एकदम ही बढ़िया, 900 आप टॉपर हो। तो ये समझ लीजिए GATE score डायरेक्टली आपका रैंक बता रहा है और आपको इंटर ब्रांच फाइट करने में मदद करेगा पीएसयूज में या फिर IITs के ADMISSION में। तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था GATE score का। अगर आपको कुछ भी डाउट हो GATE score के बारे में तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। और भाई मेरे पोल्स पे यार ज़्यादा वोट किए जाओ यार, इतने सब्सक्राइबर्स हैं कुछ भी वोट नहीं करते हो आप। अगर आपको पोल नहीं दिख रहा है तो इसका मतलब आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब, ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि यार GATE score है, रैंक कैसे डिसाइड किया जाए या फिर GATE score कैसे आइडेंटिफाई किया जाए। तो यही है फॉर्मूला। ये भी समझ लीजिए कि आपके जितने मार्क्स हैं उतने ही मार्क्स कई सारे लोगों के होते हैं। ऐसा भी होता है एक ही स्कोर पे काफ़ी सारे रैंक्स होते हैं, इसलिए आप ज़्यादा चिंता मत करिए रैंक की, आप वो गेस नहीं कर सकते बहुत अच्छे से, लेकिन GATE score आपको अच्छी जगह पे पहुंचाएगा। जल्दी ही मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ज्ञान पीते रहिए।